नमस्कार मैं हूँ पूजा और इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दे चर्खी दादरी में पशुधन मेले का आज समापन समारो होने जा रहा है समापन समारो में C.M. अमनोहरलाल खटर शिर्कत करेंगे पशुपालकों को समानित करेंगे ये आज का उनका कारिकम है समापन समारो है पशुपालकों को सम्मानत किया जाएगा मुख्यमंतरी द्वारा इसके अलावा किसानों को भी सम्मानतरी मुख्यमंतरी मनोहरलाल खटर और समापन समारो में सीम मनोहरलाल खटर शिर्कत करने वाले हैं चर्की दादरी में पशुधन मेले का आज समापन समारू है और इस पशुधन मेले में कई पशुपालक शामिल हुए थे और अपने पशुधन को लेकर आए थे पशुपालकों को सम्मानित करेंगे किसानों को सम्मानित करेंगे CM Manohar Lal Khattar समापन समारों में खुद मुख्य मंत्री आज पहुँचने वाले हैं तो इस वक्त की बड़ी कबर आपको बता रहे हैं पशूपालकों को सम्मानित करेंगे आज मुख्य मंत्री Manohar Lal Khattar किसानों को भी सम्मानित करेंगे सुरेंद्र शर्मा आपसे पूरी खबर के बारे में जानना चाहेंगे आज पशुधन पशुपालकों का जो मेला है उसका समापन समारों होने जा रहा है क्या कुछ कार्टम है किस तरह से समापन समारों रहेगा जी देखिए तीन दिवेश ये पशुधन मेला था पर्थम दिन है यहां 11 मार्च से आज 13 मार्च को समापन समारों है समापन समारों में मुख्य मंतरी मनहरलाल जी पहुंचेंगे और जो किसान अवल आए हैं उनको समानित भी करेंगे जो पशु परदरसनी के दोरान अवल रहे उनको भी इनाम बाटा जाएगा ड्रा के दवारा किसानों को भी इनाम किये जा रहे हैं जिसमें बोल्ट मोट साइकल है स्कूटी है और अंट्रैक्टर्स है जी पशु पालकों में और किसानों में कितना उत्सा देखा जा रहा है किस तरह से प्रतिक्रिया मिल रही है पशु धनमेले को ले करके जी देखिए तीन दिन से लगातार किसान भिन-भिन राज्यों से आ रहे हैं और यहां अगर हम मान के चले तो 15 से 20 जार की तादात में किसान रोजना यहां मेला देखने के लिए आ रहे हैं परदर सिन देखने के लिए भी लोकल छेतर से भी लोग आ रहे हैं और उनमें इतना उत्सा है कि वो बीड देखते ही बनती है जी बहुत बहुत धन्यवाद सुरेंदे इस तमाम जानकारी और बातचीत के लिए